पूर्विल लदाख में भारत और चीन के विच विवात बरताई जा रहा है चीनी सिना ने 29 और 30 अगस्त की रात पैंगोग जील के दक्षनी तट पर घुसबैट की कोशिस की लेकिन भारतिये सिना ने बड़ी करवाई करते हुए घुसबैट की कोशिस को नकाम किया सुत्रों के हवाले से खबर हाई कि सिना ने 4 किलोमेटर अंदर तक घुस कर चीनी सैनिकों को ख़देड़ा और उस दौरान भारत ने एक आम पोश पर कबजा भी कर लिया है वारतिय सिना ने चीन के करी 500 सेनिकों को घेर लिया और 4 किलोमेटर अंदर घूस गए जहां चीन का कब्जा था जारखन मौसम विभाग के उनसार राजे में मांसून अगले 5 दिनों तक कमजोर रहने के संकेत हैं मौसम विभाग के उनसार 7 सितंबर तक राजे के अधिकान छेत्रों में मौसम साफ रहेगा राजे के दक्षिनी भागों में अगले 2 दिनों के बाद बादल चा सकते हैं हलाकि राजे में पिछले 24 गंटे के दवरान सिम्डेगा, गोड़ा, रामगर, लातेहार, गुमला, देवगर, लुर्दागा, पाकुर, दूमका में अच्छी बारिस हुई है इस्कूल खोलने के लिए राजे में ओफ-लाइन सर्वे की मांग जारकन पैरेंट्स एस्कूल खोलने को लेकर ओफ-लाइन सर्वे करने की मांग की है एस्कूल के अध्यक्ष अजय राई ने कहा कि जारकन सिक्षा पर्योजना परिशाद द्वारा कराया गया ओनलाइन सर्वे ने सोचने पर मजबूर कर दिया है कि क्या पूरे राज ये के अंदर सिर्फ 12,000 अभीभावक जागरूप है जो अपने बच्चों के प्रति सर्वेदन सील है ओनलाइन सर्वे में वे अभीभावक भाग ले सके जिनके पास इलेक्ट्रोनिक संसाधन थे एन्सी आर्टी की सर्वे में यह बाद सामने आई है कि बर्तवान में जो ओनलाइन क्लास बच्चों को कराया जा रहा है उसमें मात्र 27 परतिसद बच्चे तक ही असुविदा उपलब्ध हो पा रही है जारखन में 1587 नय संक्रमितों की पुष्टी हुई जारकन में कुल संक्रमितों की संख्या 46 एर 480 है जबकि त्स हैं 886 लोग 1853 की मिलीती हो गई भारत में कुल संक्रमितों की संख्या 49, 33, 124 है जबकि 30, 34, 1887 लोग 1859 की मिलीती हो गई बारत में नए केस 84 156 मिले हैं गुरु आरको 6 की मौत हो गई जिसमें जमसेदपूर के 3 राची के एक देवघर के एक वधनबाद के एक की मौत हो गई गुरु आरको 1121 स्वस्त भी हुए हैं एक्टिव केस इस प्रकार है राची एक्टाली सो पचपन, पूर्वी सिमू पचीशो पचास, बोकारो 789 हाजारी बाग साथ सो एक्षट, नामगर साथ सो उनसट, कोडार्मा साथ सो तीन, धनबाद 527 सराय केला 551, गिरी डिचासो चासी, चात्रा 377 सायवगन 371, लातेहर 356, गूमला 345, पच्मी सिम्भूम 342, पलामू 303, गडवा 302, खुटी 271, दूमका 220, सिम्डेगा 212, लुर्दागा 130, जामतरा 123, पाकुर 144, देवगार 141, गोटा 129, मरीज, फिलाल एक्टिव हाए बता दे कि जारखन में आपता कूल 10 लाग से पार्ट टेस्ट हो चुके, जारखन में टाना भगतों ने जाम किया रेलवे ट्रेक, पलामू के डाल्टेन गज में खड़ी रही नई दिली राची राजधानी एक्सपरेस, लातेहर जीला के चंदवा इस्थित टोरी रेलवे ट्रेक को टाना भगतों ने जाम कर दिया है, इससे पलामू के मेदनी नगर के डाल्टेन गई रेलवे इस्टेसन पर खड़ी रजधानी एक्सपरेस के यातरी परिशान है, ठाना भगतों ने अपनी मांग को लेकर पिछले कई घंटों से टोरी रेलवे ट्रेक को जाम किया मौके पर पहुंचे अधिकारों ने उन्हें समझाने का काफी पर्यास किया लेकिन वे आपना मांग पर डटे रहें बता दे की भूमी पट्टा टाना पेंशन छोटा नागपूर टेनेसी एक्ट में मिले अधिकारों को लागू करने समयत अन्य मांगों को लेकर बड़ी संख्या में टाना भक्तों ने पूरो निर्धारित कारकरम के तहत चंदवा के टोरी में विरुवत परदसन किया 1932 का खतियान होगा अस्थानिय निती का अधार सिक्षा मंत्री जार्खन के सिक्षा मंत्री जगनात महतु ने गुरुवार को एक बार फिर बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि जार्खन के अस्थानिय निती का अधार 1932 का खतियान होगा भारतिये जनता पार्टी के रववर्दास की सरकार के उनईसोपचासी के अस्थानिये नीती का कोई अधार नहीं है साथी सिक्षा मंत्री ने कहा कि जारखन में उसी राजे के लोग सिक्षक बनेंगे दूसरे राजे के लोग अब जार्खन में सिक्षक नहीं बन पाएंगे 18 सितंबर से विधान सभा के मांसून सत्र का प्रस्ताव तीन दिन का होगा कार्य दिवस जार्खन विधान सभा का मांसून सत्र 18 से 22 सितंबर तक संभावी था सरकार ने मांसुन सत्र को लेकर प्रस्ताव बना लिया है, इसमें तीन दीन कारे दिवस होंगे, सरकार द्वारा तैयार प्रस्ताव कबिनेट से पारित होने के बाद राज येपाल को भेज दिया जाएगा, इधर करोनमाहमारी के बीच मांसुन सत्र आहूत करने को लेकर बनाई जाएगी सत्र में सामील होने वाले विजायकों से लेकर उनके सयोगी वा आने जाने वाले की कुरोना जाच अनिवार्य होगी जार्खन में 15 सितंबर से सुरू होगी क्रिकेट कुरोना वायरस की वज़ा से पांच महीने के लंबे लॉकडाउन के बाद धीरे-धीरे सा होने वाला है बता दे कि इसके लिए सुरक्षा के कड़े मापदान तय किये गए हैं कहा गया है कि जार्खन में मैच खेलने वाले होर खिलाडी का कुरोना वारस टेस्ट करा जाएगा आज से कला बिला लगाएंगे 25 सायक पुलिस 16 से समोहिक हर्ताल की चतावनी जाखन के अती नक्सल परवावित 12 जीलों में करेरत 25 सायक पुलिस ने अस्थाई करण और बेतन बिरिधी की मांग को लेकर अंदोलन की त्यारी की है निधारीत कारेकरम के तहट 4 सितंबर से 6 सितंबर तक कला बिला लगा कर सभी सायक जवान अपना विरुवत प्रजशन करेंगे इसके बाद 7 सितंबर से 14 सितंबर तक सामोहिक अवकास पर रहेंगे वही 16 सितंबर से अनिश्चित कालिन हर्ताल पर चले जाएंगे बता दे कि सायक पूलिस को 3 साल की सेवा पूरी होने के बाद जार्खन पूलिस के अरक्षी के पदो पर सिधी नियुक्ति देने का अस्वासन दिया गया था गरामिन डाक सेवक विभाग उडिसा पोस्टल सर्किल और तमिलाडू पोस्टल सर्किल में कूल 222 पदो पर वैकेंसी निकाली गई है इसके लिए न तो इंटर्वियू लिया जाना है और नहीं लिखित परिक्षा उमिद्वार इंडियन पोस्टल.gov.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं इसके लिए आयो सीमा 18 से 40 बरस्त के बीच होनी चाहिए जिन्होंने 10 वी या 12 वी के साथ कंप्यूटर सिक्षा किया है उन्हें छुट दी जाएगी पद के अनुसार वेतनमान 10 से 8 से 12 यार के बीच है अवियार्थी डिस्क्राप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक से सिधे अपलाई कर सकते हैं कस्तूरबा गांधी बाइल का आवासे बिद्याले का होगा सर्वे राची समनाले इस्थिट डीसी ओफिस में CRS फंड की समिक्षा बैठक होई डीसी छवी रंजन ने CRS फंड की बैठक में कहा कि राची जीला अंतरगत संचालित कस्तूरबा बिद्यालियों में जरूरी सुविधाओं की जनकारी एकत्र कर प्रस्ताव बना कर कारे करे ताकि बिद्यालियों को और आकरसक बनाया जा सके रांची में पाइप लाइन बिछाने के लिए चल रही खुदाई के दोरान निकला सीव लिंग मंदीर निर्मान की मांग जारखन की रहजानी राची में CRPF कैम के पास पाइपलाइन बिछाने के लिए खुदाई चल रही थी खुदाई के दोरान एक सीव लिंग निकला इसे लोगों ने सड़क किनारे रख दिया और फिर पास में एक जमीन पर अस्थापित कर उसकी पुजा आर्चना शुरू कर दी ग्रावनों ने कहा कि वहाँ सीव मंदीर बनाए जाएंगे लेकिन परसासन ने उस जगह की घिराबंदी कराने से लोगों को माना कर दिया आदान करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं इसके लिए जीला परसासन की ओर से साथ युवाओं का एक समो बनाया गया है जो हर रोज आठ से दस घंटे तक कॉलिंग का काम करते हैं फोन करके वे उनकी काउंसिलिंग करते हैं कि कैसे उनका प्लाजमा लोगों की जिंदगी बचा सकता है इसके लिए NGO की मदद से ऐसे जीवा का चनन किया गया है पच्चमी सिंभू में 7000 बनेगा नया रासनकार्ड पच्चमी सिंभू में 7000 परिवारों का नया रासनकार्ड बनाया जाएगा यह जनकारी उपायूक्त अरवार राज कमल ने आपूर्ती विभा की समीक्षा बैठक के बाद दी उन्होंने कहा कि छूटे हुए परिवारों के भी आवेदन प्राप्थ हुए हैं इन में गरीब एवं पात्र व्यक्ति का चैन करते हुए प्राथमिक्ता क्यादार पर रिक्त अस्थान का आकलन करते हुए रासन काट बनाने का निर्देश दिया गया है देवघर में मुख्य मंत्री स्रमिक योजना का सुबारम देवघर विकास भवन के सभागार में एक कारेश चला का आवजन किया गया सहरी ग्रामिनों के लिए जार्खन सरकार दोरा मुख्य मंत्री स्रमिक योजना का सुबारम किया गया इस योजना को जार्खन के सभी 51 नगर निगायों में किर्याणित किया जाना है योजना के तहट सहरी अकुसल स्रमिकों को 100 दिनों का गरांटी युक्त रोजगार उपलवद करवाना है यूरिया की कमी दूर करे सरकार संजय सेट राची के सांसद संजय सेट ने राजशरकार से यूरिया की कमी दूर करने की मांग की है सांसद सेट ने गुरुआर को कहा है कि इस बार अच्छी बारिस की वज़ा से धान की फसल अच्छी होने की उमीद है सभी जिला में एक महीना पूर्व धान की रोपनी हो चुकी है धान की अच्छी फसल के लिए यूरिया की जरूरत है कई ग्रामी चेत्रों में यूरिया की कमी के करण किसानों को परिशानिया का समना करना पड़ रहा है नई सिक्छा निती बेरुजगारी दूर करने वा गुनात्मक सिक्छा की दिशा में पूर्णत सहायक सिध होगी ए बात ते पाकुल अस्थानिये डियेवी पबलिक इस्पूल के प्रचार या डाक्टर विजय कुमार ने गुरुआर को कही वे गुरुआर को इस्पूल में नई सिक्छा निती को ले आयोजित एक सेमिनार के मौके पर यह बात कही है लोगों को गुमराह कर रहे बाबुलल मरांडी जामुमो जार्खन मुक्ती मौर्चा के महासचीव सफ प्रवक्ता सुप्रीमो बट्टाचार ने गुरुआर को प्रेस ब्यान जारी कर कहा कि हेमन सुरेन के नितीत वाली कमीटी ने 18 अगस्त को साथ लोग अवस खदान को सरकारी उपकरम जार्खन राज खनीज बिकास निगम लिमिटेट के लिए अरक्षित किया था उन्होंने कहा कि इस फैसले पर आपती दर्ज कराने वाले बाजपा नेता बावलन वरांडी को यह बताना चाहिए कि साल भर पहले जब वो अजार्खन विकास मोर्चा के अध्यक्ष हुआ करते थे उस वक्त इन ही साथ लोग अवस खदान के अनुग्यापती धारियों के खिलाप किस भासा का परियोग करते थे और रगवर राज में इनको पहुँचाए गए फाइदों के खिलाप क्यों बो आयजक में उपाव्युक्त ने इस वर्स कस्तुरुवा गांधी बालिका पाइक सेट उलियों के इंटर परिक्षा के पहिञां मन्रेगा कर्मी काम पर लह उठे सखार उनकी मांगों पर विकार ने को त्यार मंत्री ऑलमगीर राज के गरामिन विकास मंत clarity आलमगिर आलम ने कहा है कि हर्ताली मन लेगा कर्मी काम पर लोटे राज सरकार उनकी हर मांगो पर विचार करने को तयार है उन्होंने यह भी कहा कि मनलेगा कर्मीों के संग के प्रतिनी दियों के साथ हुई बातकीत में उनकी अधिकांस मांगो प और से कलाकारों को एक एक हजार रुपए के आर्थिक मदद दी जाएगी साथी विशेस दिवस पर जिला मुख्यालों में अनलाइन कारेकरम सुरू करने की भी योजना है रांची में किसानों के लिए सुरू होगी क्रिसी पाट सला रांची में अब खेत पर ही उनत खेती की ब्यवहारिक जनकारी देने के लिए क्रिसी पाट सला का आवेजन होगा परखंडवार आरंब होने वाली किरिसी पाट साला का उदेश किसानों की आय को दोगना करना है इसकी सुरुआत जल्द ही होगी पहले चरण में मसुरूम की खेती से जुड़े किसान पाट साला में सामिलित होंगे नकसल अभियान को लेकर बनेगी बड़ी रननिती नकसल अभियान को लेकर जार्खंड पुलिस बड़ी रननिती बनाने में जूटी है साथ सितमबर को जार्खंड पुलिस और सियार पी एफ के सभी जीलों में तैनात कमांडेंट एवं डियाईजी अस्तर के अधिकारी को भी बुलाया गया है डिजी पी एमबी राव के अधिक्सता में बैठाक बुलाई गई है